pi network का जो ये अकाउंट है ये आप लोग यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। जो pi network का जो अकाउंट है इसके सबसे बड़ी अपडेट आ चुका है। इसका जो अकाउंट है वो Account Delete Ho Raha है। तो ये जो Account Delete Ho Raha है इसके लिए बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है। आप लोग वीडियो को वॉच कीजिए फुल वीडियो। तो हमारा नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका जो कॉइन है, पाई वॉलेट है, पाई का जो अकाउंट है वो Account Delete हो सकता है। आज बहुत लोगों का यहाँ पे पाई का जो अकाउंट है वो Account Delete Ho Raha है। तो किसके वजह ये जो अकाउंट, अकाउंट किसके वजह डिलीट हो रहा है, तो इसका मेन रीज़न क्या है? तो KYC जिन लोगों का नहीं हुआ तो उसके लिए भी बहुत बड़ी अपडेट है। तो अगर जिन लोगों का पास KYC नहीं हुआ उन लोगों को भी Account Delete Ho Raha है। अगर जिनके भी KYC हो, हुआ है उसका भी अकाउंट यहाँ पर डिलीट हो रहा है। अगर 2 मिलियन का KYC यहाँ पर क्रॉस कर लिया तो 2 मिलियन का KYC जो पास हो गया तो उसके बाद जितना भी यूज़र है उस यूज़र को KYC मिलेगा या नहीं मिलेगा उसके लिए भी बहुत बड़ा अपडेट आ चुका है। तो उसका भी अकाउंट यहाँ पर डिलीट हो रहा है। क्या सच में ये जो अकाउंट है ये नॉन KYC वाला का Account Delete हो जाएगा क्या? तो इसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो pi network जो है, इस pi network को आप लोग जो भी काम करते हैं तो उस बंदे को मैं यहाँ पे बोलना चाहता हूँ जो pi network में आप काम करते हो तो pi network actually में 1 मंथ 2 मंथ इससे ज़्यादा आप इससे ज़्यादा आपको pi network पे माई, pi network जो टैप है उस पर 24 आवर्स में टैप करना पड़ेगा। तो अगर एक मंथ आपने बंद किया, 2 मंथ बंद किया, उसके बाद जब आप यहाँ पे टैप करने जाओगे तो आपका अकाउंट री लॉगिन ऐसा करके आएगा। आने के बाद आपका जो अकाउंट, आपका जो मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे डालकर आप जब भी लॉगिन करना चाहते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो अकाउंट नया ओपन हो जाएगा। ऐसा बहुत लोगों के साथ हो रहा है अभी इसके टाइम पर। तो यहाँ पर लोग भी बोल रहे हैं तो ये किसके रीजंस हो रहा है, तो इसका मेन रीज़न ये है कि इसका जो ये जो कॉइन है, ये कॉइन अगर आपने एक मंथ यानी कि 2 मंथ इसका इसमें माइनिंग करना बंद कर दिया तो आपका अकाउंट भी डिस-, डिलीट हो सकता है। तो आपको जब भी वो नंबर यहाँ पे डायल करते हैं तो आप उसको नया अकाउंट ओपन होता है। तो इसके लिए आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इस पर माइनिंग करना है और 24 आवर्स के बाद ही आपको यहाँ पे टैप कर देना है, ताकि आप लोग यहाँ पे टैप करना छोड़ दोगे तो एक मंथ छोड़ दोगे तो आपका जो अकाउंट है वो अकाउंट यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। यहाँ पर इसके लिए बहुत बड़ी अपडेट ये है। तो आप लोगों को अच्छी तरह से ये जो पाई है, इस पाई कॉइन में आप लोगों को माइनिंग करना है और एक मंथ से भी ज़्यादा आप लोगों को यहाँ पे एक्टिव रहना है। तो एक मंथ अगर एक्टिव नहीं रहते हैं तो एक मंथ में तो अगर आपका अकाउंट जो वो Account Delete हो सकता है।